हम इसमें फोर्थ रूल कभर करने जा रहे हैं जैसे कि और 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 का यूज मोस्ट अब ताइम हम प्राइज स्पीड और रेशो के बारे में भी यूज करते हैं मतलब होता है मिन्स पर और इच एक के बारे में हम इसे बोलते हैं जैसे कि एक्जांपल देखिए दे कॉस्ट ऑफ ओनियन इस रुपीज फिप्टी अ किलो यहां पर अ किलो देखाए मैं लिखाए मैंने सेकेंड एक्जांपल देखिए शी ड्राइव्स द कार अट फिप्टी किलोमेटर्स अन आर यहां पर फिप्टी किलोमेटर्स के लिए हर एक घंडे का उसका जो स्पिप्टी किलोमेटर्स अन आर के हिसाब से मैंने यहां पर बता है और लास्ट सेंटेंस हम यहां पर दिखागा है दिन में मैं दो बार का वर्काउट करता हूँ तो हम यहां पर बोलेंगे अब हम देखेंगे रूल नमबर फाइव यह थोड़ा कन्फ्यूजिंग रूल है पहले रूल देख लिए अ इनके पहले अब यह थोड़ा कन्फ्यूजिंग इसलिए है क्योंकि हमने इसके पहले कभी भी आपने यह पढ़ा नहीं होगा कि Mr. के पहले या Mrs. के पहले या Miss के पहले हमने A use किया है तो उसका reason यह है इसका rule यह है actually कि जब वो इनसान आप उस इनसान को नहीं पहचानते अ परीचित व्यक्ती है वो stranger है आपके लिए और वो आपके सामने आता है और first time आप उनसे मिलते हो तो उनको जब आप refer करते हो तो उस वक्त आपको उसके पहले उस noun के पहले आपको A use करना है जैसे कि पहला example दिया है मैंने this letter is given by A Rahul मैं नहीं जानता रहुल को नहीं है तो उसके पहले मैंने लिखा A Rahul अब next sentence देखे ए Mr. Shinde came to see you मालूम नहीं भई कौन Mr. Shinde ही है Mr. Shinde came to see you आपको मिलने आया थे Mr. Shinde थर्ड रूल देखें A Mrs. Spartel called when you were away आप जब निकल गए उस वक्त मिस्स पाटिल जो थी उन्होंने कॉल किया था या फिर वो आये थे फूर्थ रूल देखें फूर्थ sentence देखें A Miss Ruhi wanted to meet you A Miss Ruhi कोई Miss Ruhi आई थी वो आप से मिलना चाहती थी इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा A Miss Ruhi wanted to meet you understood अब हम देखेंगे रूल नमर 6 क्या है रूल नमर 6 देखें A is used before singular countable noun इसके पहले जो वीडियो है मतलब हमारा जो पहला वीडियो है आर्टिकल्स का उसके इसमें ही मैंने रूल लिख दिया था आर्टिकल हम यूज करते हैं singular countable noun के लिए ओके तो यही रूल अब हमें देखना है example देखें पंकज is a good teacher पंकज is a good teacher second rule देखें गावरव is a handsome fellow गावरव is a handsome fellow third rule देखें रूही is a catchy girl और last sentence है लीना is a beautiful girl understood अब हम देखेंगे rule number seven rule number seven देखें क्या है it is also used in the sense of every every के जगा हम इसे use करते है पतलब example देखें इसके पहले she gets a salary of rupees 5000 a month our next sentence है cricket bat cost rupees 450 a dozen now understood thanks for watching my video please like share and subscribe my channel thank you very much